हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाते हैं lauki ki sabzi, ये वो भी बिल्कुल अलग तरीके से। देखिए सभी का बनाने का तरीका बिल्कुल अलग-अलग होता है, शायद आप लोग किसी और तरीके से बनाते हो। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। इसके लिए हमने लिया है एक lauki. देखिए इस आपका समय न बर्बाद हो, इसके लिए हमने lauki को पहले से छील कर और धोकर रख लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। कट करते समय हमने आपको इसलिए दिखाया है कि देखिए lauki की जो है पीस को हम थोड़ा बड़ा रखेंगे। जैसे हम भुजिया बनाते हैं तो बहुत बारीक सा कट करते हैं, छोटा-छोटा बिल्कुल। और इस तरीके से हम आज सब्जी जो बनाने जा रहे हैं उसमें हमें lauki को थोड़ा बड़ा साइज़ में ही कट करना है। और आप चाहें तो इसे और बड़ा भी कट कर सकती हैं अपने मनपसंद का। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। क्या आप लोग भी इस तरीके से कभी lauki ki sabzi बनाया है? कमेंट में ज़रूर बताना। देखिए इसी तरह से हम बड़ा-बड़ा पीस में पहले lauki को हम कट कर लेंगे। और इसे बनाने में हमने ज़्यादा कुछ नहीं डाला है, सिर्फ दो तीन चीज़ ही एक्स्ट्रा डाला है। देखिए देखिए इसी तरह हम पहले सभी lauki को कट कर लेंगे। और हम इसे कढ़ाई में नहीं बनाएंगे, आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम बनाते हैं कुकर में। और हम डालेंगे इसमें सरसों का तेल। आप जो भी ऑयल खाना पसंद करती हूँ आप वो बना वो डाल के बनाएं। और इसमें तड़का के लिए जीरा और थोड़ा सा हमने लिया है हरी मिर्च और लहसुन। इसे हम भून जाने के बाद अब हम डालेंगे इसमें lauki और इसे भी हम दो मिनट तक भूनेंगे। इसमें प्याज नहीं पड़ता है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन हमने भी प्याज नहीं डाला है। प्याज उसे डालना इसमें ज़रूरी नहीं होता है। दो मिनट भून जाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। देखिए इसके लिए हमने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला। आप ये भी हम घर का गरम मसाला बनाए हैं, इसकी हमारी शॉर्ट वीडियो है, आप चाहे तो उसे भी देख सकती हैं। देखिए इसे भी हम एक दो मिनट तक भूनेंगे। इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे चलाते रहें। एक दो मिनट इसे मसाले को भी भून जाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। ये हम कलर के लिए डालते हैं, आप इसे डालें या स्किप भी कर सकते हैं।
ये तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर के लिए हम यूज करते हैं। अब इसका ढक्कन लगाकर हम इसे सिर्फ एक सीटी तक पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाने की ज़रूरत पड़ती है। हमारी lauki जो है तुरंत ही सॉफ्ट और गल जाती है। एक सीटी तक पका लिए हम। देखिए हमारी lauki बिल्कुल पक चुकी है। अब इसे हम ऐसे ही थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इसे अब सर्विंग प्लेट में निकालेंगे हम सर्व के लिए। देखिए हमारी lauki ki sabzi बिल्कुल अलग तरीके से मसाले वाली कितनी अच्छी और टेस्टी बनके हो गई तैयार। जो lauki ki sabzi नहीं खाते हैं वो भी खाने लगेंगे, क्योंकि अब इस तरीके से बनाने के बाद इसे पता ही नहीं चल रहा है कि ये lauki ki sabzi है और इसका टेस्ट भी अलग है बिल्कुल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।